हेलो फ्रेंट्स, WSQ Tech के चनल पे मैं सुरेंदर आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूँ फ्रेंट्स, आज 11th क्लास के Python की बुक में हम लोग डिसकस करें, चाप्टर 8 को चाप्टर 8 इस डेटा हैंडलिंग, और डेटा हैंडलिंग में हम लोग अभी जो डिसकस करें व्रेंट्स, कुछ operators हम लोग पिछले वीडियो तक डिसकस कर चुके हैंज आज कुछ और operators हम लोग डिसकस करने वाले तो फ्रेंट्स, आज जो मैं operator डिसकस करने वाला हूँ आपके साथ में वो हैं मेरे पास नहीं Logical Operator Logical operator क्या होता है Logics के base पे काम करते है Basically अगर हम लोग बात करें तो तीन टाइप केस में operator होते है जिसको हम लोग कहते है And operator, or operator, or not operator देखिए And अगर हम English के And की बात करें तो क्या होता है यह connect करता है यह कह सकते हैं कि यह जो join करता है किसी दूसरी condition को बोलिए, एक बोलिए is greater than equals to 21 और दूसरी बोलिए is greater than or equals to 18 अगर यह दोनों conditions true होती है तो ही final हमारा कोई result बन सकता है जैसे अगर मैं यह example अगर ले रहा हूँ तो suppose हम लोग शादी के लिए बात कर सकते हैं शादी के लिए हमारे पास दो conditions है एक तो यह होगी कि जो दूला है उसकी जो age है वो 21 से जादा होनी चाहिए और ऐसी जो girls होंगी उनकी जो age है वो 18 प्लस होनी चाहिए 18 और 18 से जादा तो friends दो conditions है हमारे पास में इन दोनों में से कोई भी एक condition अगर हमारी false हो जाती है तो इसका जो result है वो finally false आने वाल होगा मतलब यहाँ पर दो conditions को हम लोग यहाँ पर check करेंगे दोनों conditions true है तो हमारा result true होगा otherwise false हो जाएगा ऐसी friends next है हमारे पास में और और में क्या होता है कि दो conditions है या तो यह वाली चल जा या फिर दूसरी वाली दोनों में से कोई भी यह condition चल सकती है ठीके पहरी check करी अगर true होगी तो ठीक है नहीं तो दूसरी चेक कर ली यह दूसरी वाली true होगी है दोनों में से कोई भी condition true होगी तो हमारा result जो है वो finally true हो जाएगा और ऐसी friends not है हमारे पास तो not जो है वो किसके लिए होता है कि अगर हमारा जो कह सकते हैं कि जो conditions है अगर हमारी conditions true है तो उसको वो invert कर देगा उल्टा कर देगा तो वहाँ पर true को false कर देगा और false को true कर देगा तो देखते हैं हम लोग यहाँ पर logical operator को तो friends logical operator जो है हम लोग इसको देख लेते है logical operator क्या है तो logical operators are used to combine conditional statements दो conditions है हमारे पास उनके उपर आपको कुछ result लेना है दो conditions को आपको combine करना है और उसके base पे आपको कोई result निकलना है तो friends तीन टाइप के operator हैं जैसे आपके पास है and अब देखिए आप शायद अगर c c plus plus जावा अगर कभी कुछ पढ़ चुके हैं आपको थोड़ा बहुत भी आई यह तो वहाँ पर क्या होता था friends m% operator को हम लोग use करते थे and के लिए हम लोग वहाँ पर use करते थे m% operator को और के लिए हम use करते थे दो pipe को यह और होता था और not के लिए हम लोग use करते थे exclamation symbols को ठीके तो यहाँ पर आपको जो है वो a and d पूरा लिखना पड़े का and और यह small में ही लिखना है आपको ठीके तो and operator है क्या करता है returns true if both statements are true दोनों ही true है अभी मैंना आपको example बताया था तो उसके according है friends suppose मेरे पास x में कोई value है ठीके मेरे पास suppose मैं यह पर लिख देता हूँ x equals to suppose मैं लिख देता हूँ चलिए मैं 4 लिख देता हूँ x is less than 5 क्या आएगा इसका result true ठीके 4 is less than 5 condition true है हम लोग देखेंगे x is less than 10 ठीके तो इसका भी output आपके पास क्या आएगा मतलब कह सकते हैं इसका result आपके पास क्या आगया true ये भी true वो भी true तो finally आपका result क्या हो जाएगा true हो जाएगा ऐसी friends next हम लोग देख लेते तो next है मेरे पास वो है और और मैं किया है returns true if one of the statement is true दोनों में से कोई भी एक अगर statement आपका true हो जाता है तो result आपका true हो जाएगा जैसे friends ये है कि मेरे पास x is less than 5 ठीके अभी x की value अगर आप देखेंगे तो क्या है 4 4 is less than equals to 5 condition true है ठीके यहां अगर आप लोग देखें तो क्या है x is less than 4 condition false है ठीके अब false क्यों कह रहा हूँ कि वो 4 है क्या 4 4 से छोटा होता है क्या नहीं equal operator होता तो उसका result जो है आपके पास true बन सकता था ठीके तो इसका result क्या है आपके पास true इसका result क्या है आपके पास friends reverse the result यनि कि अगar आपका result true है तो यह उसको false कर देगा और false है तो उसका result वो true में कर देगा देखें हम friends यह क्या है false if the result is true अगर result true है तो false कर देगा देखें friends मेरे यहां लिखा है x is less than 5 इसका result क्या है आप देख सकते है क्या result आएगा हमारे पास में ये true है ठीक है इसी तरीके से देखता हूँ मैं and x is less than 10 इसका result भी क्या है true final result क्या बन गया friends हमा रहा है true लेकिन इसके आगी क्या लगाया है not इसका जो result है वो क्या जाएगा finally false आने वाला है तो इस तरीके से friends आपको जो है यह तीन operator को discuss करना है अब यहाँ पर जो हम लोग discuss करते operators को लेकर के उसकी टेबल बनाके रखिए मैंने next slide में हम लोग देख लेते हैं table friends यहाँ पर देख सकते हैं आप condition one है condition two है ठीक है दो condition है condition one condition two और इसका जो हमारे पास बनेगा इनकेस अगर आपकी फर्स कंडिशन ट्रू थी सेकंड ट्रू थी तो रिजर्ट ट्रू बनेगा ठीक ही किसकी discuss करें हम लोग and अच्छा and जो है वो small में है and जब आप operator भी use करेंगे तो यहाँ पर मैंने इसको ऐसे लिखा एंड ठीके इसी टैप चे ट्रू false क्या बनेगा फॉल्स फॉल्स बन जाएगा फॉल्स-पॉल्स पॉल्स बन जाएगा फॉल्स एक टाइम पर ट्रू बनेगा कब जब दोनों की दोनो कंडिशन क्या है आपकी पास में true है यह आपको semicigna होगा ठीक्ये एंड कि टेबल है इसी तैबसे फ्रेंद हम लोग और की टेबल देह सकते हैं और की टेबल में क्या हो गा दोनों की दोनों अगर जब फॉल्स हो देएंगी तो हमारे। क्या बनेगा नोदोनों मैं से कोई भी एक कंडेशन भी अगर आपकी two हो जाती है चाया फर्स चाय सेकंड़ तो हिसा कि पाइटन के अंदर जो हम लोग Alter डिसकस का रहे हैं, कुल मिला करके logical operator हमारे पास तीन टाइप के थी, यह आपको अच्छे से समझवाये हैं, इस लिए अब ही, क्योंकि यहाँ पर जो है single code, double code नहीं है, इसलिए यह आपके पास क्या है, एक boolean है, ठीके, boolean value है, जिसमें true और false ही होते हैं, आप जानते हैं, हमने पहले discuss कर रखा है, boolean में true और false होता है, true का मतलब क्या होता है, हमारे पास में, one और false का मतलब क्या होता है, zero, तो friends, x equals to true, y equals to false, उसके बाद अगर हम लोग देखेंगे, तो हमें क्या करना है, print करना है, क्या print करना है, x and y is, x and y is का मतलब है, यहाँ पर हम लोग use करने वाले and operator को, तो x and y, x and y, इसका result finally क्या बनेगा, यह तो बनेगा true या फिर क्या बनेगा, false, देखिए यह है true, यह है false, यहाँ क्या है, आपका and, त तो दोनों true होगी, तभी आपका result हो true बनेगा, इसलिए यहाँ पर क्या इसका print करेगा, इसका output देख सकते है, friends क्या लिखायागा, false, समझ में रहा होगा, false क्यों लिखाया, क्योंकि दोनों condition true होगी, तो भी तो result हमारा true बनेगा, ठीक है, इसी टाइप से friends, next देखते है, हम लोग x और y, तो इन दोनों में से कोई एक तो true है ना, हमारे पास, तो बस एक ही हमें true चाहिए, चाहे दोनों हो तो चल जाएगा, लेकिन एक भी एका true हो गया, तो result हमारा क्या आजाएगा, friends, आप देख सकते है, result क्या गया हमारा true हा चुका है, इसी टाइप से friends, भी ने यह जो टापिक है, हम लोग जो देख रहें, logical operators का यह आपको अच्छे से समझ में आया है, तो friends, आज हम लोग जो discuss कर रहे हैं, वो हमारे पास logical operators थे, जिसको हम लोग उना practically and theoretically दोनों तरीके से समझ लिया है, example के साथ मैं आपको बता दिया है, इसी तरीके से friends, आज हम लोग इतना ही cover करने वाले हैं, इसी तरीके से आगी के वीडियोस के अंदर जो है, वो हम लोग और अलग-अलग टाप के operators को discuss करने वाले हैं, तब तक कि लिए friends आप हमारे साथ बने रहे हैं, thank you.